दोस्तो आपका हमारे यूटीव चेनल पर स्वाधत है दोस्तो किस प्यार की सबसे बड़ी अभिव्यक्ती होती है यानि कि एक किस प्यार के ना जने कितने सब्द ब्यक्त कर देती है लेकिन कई बार लड़के और प्रोस यही समझने में अस्फल रहते हैं कि आखिर उनकी गर करना और कराना पसंद करती है किन्तु अपने पार्टनर से कुछ कहती नहीं लेकिन इच्छा जरूर रखती है कि उनका पार्टनर उनकी इस इच्छा को अवस समझे और उन्हें जिस जगह पर किस करना पसंद है वैसे ही करे चलो बताते हैं दोस्तो यदि आपने अभी तक इस चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें दोस्तो लड़कियां और इस्तरियां उन्हीं लड़कों और पुरसों के साथ लंबे समाज तक रिस्ते में रहती हैं या रहना चाती हैं जो लड़के और पुरस उनकी प्यार से संबंधित पसंद और इ मांसिक रूप से connect हो जाती हैं क्योंकि वे हर रहाल में अपनी सारीरिक और मांसिक इच्छाओं को पूरी करने की इच्छा रखती है दोस्तो अफने partner के साथ किस करने की इच्छा हर किसी की होती है फिर वे चाहिए लड़के हो चाहिए लड़कियां, इस्त्रियां हो चाहिए पुरोज़, किन्तु आपको एक बात पता होनी चाहिए, कि हर किसी को अलग अलग तरह से, सरीर के अलग अलग जगहों पर किस करना पसंद होता है, या कराना पसंद होता है, किन्तु एक किस ऐसी भ भावनाओं और निस्वार्थ प्रेम से जोड़ कर देखती हैं जो सच भी है दोस्तो बैसे तो आज की पिली मात है कि किस को बच्चों की किस समझती है चलो मान भी लेते हैं कि ये बच्चों की किस होती है लेकिन बच्चों से तो सभी निस्वार्थ ही प्रेम करते हैं और इससे अच्छा क्या हो सकता है कि कोई लड़का या पुरुस अपनी महला पार्टनर को बच्चों जैसा निस्वार्थ प्रेम करें। प्रेम किस में प्यार नजराया और किस तरह की किस में बासना नजराया आई। आपके सामने सारी सचाई खोड़ा आ जाएगी। थार्ड नमबर दोस्तो सारी रिक रिस्ता बनाते समय लड़कियों और इस्तियों को होटों गर्दन और कान के पास भी किस करना बहुत अच्छा लगता है। इसके अलावा गालों पर भी उन्हें किस पसंद होती है। किन्तु लड़कियों और इस्तियों को भावनातमक और मानसिक सुकून भी देती है। और अपने पार्टनर द्वारा माथे पर की गई किसको वे पूरे दिन नहीं भूल पाती है जबकि दूसरी जगह की गई किस बस उतने समय तक ही इंजॉय करती है दोस्तों आपको कैसी और किस जगह किस करना सक्से ज़्यादा पसंद है कमेंट डॉक्स में पीराई जरूर लिखें फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार